Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको एक खुशखबरी देने वाला हूँ और वो खुशखबरी AIIMS से mbbs करने वाले सभी स्टूडेंट्स के लिए है। यानी कि आप अगर AIIMS में admission लेंगे तो आपको आगे काफी फायदा होने वाला है, क्योंकि Counseling में इस बार बहुत बड़ा चेंजेस होने जा रहा है। खुशखबरी बताने से पहले आपको बता दूँ कि अगर आप Counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी बुक डाउनलोड कर सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से, या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in या फिर टेलीग्राम चैनल chopra education से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें all india quota, state quota, ayush veterinary की बुक आपको मिलेगी। इसमें आपको Seat Matrix वगैरह, Fees Structure, choice list, bond की, अ, जो रिक्वायरमेंट है, डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट है, Counseling प्रोसेस क्या है, इसके बारे में मैंने इसमें अच्छी तरह समझा दिया है। तो ये बुक आपके लिए बहुत ही लाभदायक रहेगी। आ, जैसे ही आप बुक डाउनलोड करेंगे, आ, हम आपसे संपर्क कर लेंगे और आप हमारी उसके बाद पेड Counseling भी ले सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि AIIMS से mbbs करने वाले स्टूडेंट के लिए खुशखबरी क्या है। तो मैं आपको पूरी डिटेल्स में समझाता हूं। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो देखो, अगर आप किसी भी AIIMS से mbbs करते हैं तो महाराष्ट्र स्टेट को छोड़कर बाकी किसी भी स्टेट में आपको पीजी कोटा नहीं मिलता है। कहने का मतलब यह है कि महाराष्ट्र स्टेट अपने डोमिसाइल्ड कैंडिडेट जिसने all india quota 15% से AIIMS या अन्य किसी सेंट्रल इंस्टीट्यूट से mbbs किया है, वो अपने स्टेट की 50% सीट्स पर उनको अलाउ करता है। बाकी स्टेट अपने डोमिसाइल कैंडिडेट को अलाउ नहीं करते हैं जिन्होंने AIIMS से mbbs किया है। तो जो स्टूडेंट AIIMS से mbbs करते हैं उनको पीजी में 50% all india quota से seat मिलती है नीट पीजी के थ्रू, उसके लिए वो एलिजिबल है, या फिर आईएनआईसीईटी में उनको Institutional प्रेफरेंस मिलता है। वो दो ही जगह पीजी के लिए एलिजिबल हैं। महाराष्ट्र को छोड़कर, अ, जो महाराष्ट्र स्टेट है उसको छोड़कर स्टेट पीजी कोटा के लिए एलिजिबल नहीं है। अब हम बात करेंगे कि आईएनआईसीईटी में AIIMS से mbbs करने वाले स्टूडेंट के कोटा के बारे में। तो देखो, इंडिया में अभी पीजी के लिए दो ही Exam होते हैं, एक तो नीट पीजी होता है और दूसरा आईएनआईसीईटी Exam होता है। पहले AIIMS, JIPMER, पीजीआई चंडीगढ़ जैसे इंस्टीट्यूट के लिए पीजी में admission के लिए अपना खुद का Exam ये कंडक्ट करवाते थे, लेकिन अभी इनको एक ही Exam होती है इनकी। आ, वो जो Exam होती है उसे आईएनआईसीईटी यानी Institute of National Importance Common Entrance Test कहा जाता है और ये AIIMS दिल्ली द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। इसके through AIIMS PG, JIPMER, PGI Chandigarh, Bangalore, Trivandrum में पीजी admission होता है। ये साल में दो बार जनवरी और जुलाई सेशन के लिए कंडक्ट करवाया जाता है।
अब 2021 तक जो AIIMS पीजी के लिए कोटा मिलता था, उससे AIIMS के mbbs करने वाले स्टूडेंट को 50 परसेंट Institutional quota नए के बराबर मिलता था। यानी कि उसको जो रिजर्वेशन सिस्टम, सॉरी जो Counseling सिस्टम था, इस प्रकार से था कि उनको इतना प्रॉफिट नहीं मिलता था, क्योंकि उसमें रोस्टर सिस्टम लागू नहीं होने के कारण जिस प्रोसेस से seat अलॉट होती थी उनमें उनको कोई इतना ज्यादा फायदा नहीं होता था। तो सभी AIIMS के स्टूडेंट्स ने मिलकर सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया था, आ, उनकी उनको प्रॉपर 50 परसेंट Institutional quota मिले, तो इसके लिए रोस्टर सिस्टम लागू हो, ऐसा उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल किया था। तो जैसे कि JIPMER में इस प्रकार का ये रूल लागू हो रहा था, रोस्टर सिस्टम लागू हो रहा था, तो सुप्रीम कोर्ट ने फाइनली AIIMS के लिए भी ये ऑर्डर दे दिया है, उनका फाइनल अपना डिसीजन दे दिया है कि AIIMS में भी अभी JIPMER की तरह पीजी admission के लिए रोस्टर सिस्टम लागू होगा। और अभी AIIMS पीजी की जुलाई सेशन के लिए Counseling चल रही है, इसमें AIIMS दिल्ली ने सभी AIIMS को 200 पॉइंट रोस्टर सिस्टम लागू करने के लिए गाइडलाइन जारी कर दी है। तो इससे अभी सभी AIIMS के mbbs करने वाले स्टूडेंट्स को AIIMS में 50 परसेंट Institutional quota, जिसे Institutional प्रेफरेंस कहा जाता है, वो मिलेगा। तो जो स्टूडेंट इस साल AIIMS में mbbs के लिए admission लेंगे या पहले admission ले चुके हैं, उनके लिए ये गुड न्यूज है। नीट पर AIIMS पीजी यानी I N I C T से उनको ये 50 परसेंट Institutional quota मिलेगा। तो ये बहुत ही अच्छी खुशी की बात है कि अगर आप AIIMS में admission लेंगे तो आपको आगे फायदा ही फायदा है पीजी में, यानी कि आपको पीजी के लिए Institutional quota 50 परसेंट मिलेगा, यानी कि ये 25 परसेंट एक सेशन के लिए मिलेगा और 25 परसेंट दूसरे सेशन के लिए मिल जाएगा। तो इस प्रकार से 50 परसेंट आपको कोटा मिलेगा। दो सौ पॉइंट रोस्टर सिस्टम समझने के लिए अगर आप चाहते हैं तो मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दूंगा, नहीं तो आप यहां देख सकते हैं कि इसमें आ, हर आ, इसमें जो स्टूडेंट होगा इंस्टीट्यूट का, जैसे फर्स्ट में पांचवा स्टूडेंट होगा, second में इलेवेंथ स्टूडेंट होगा इसमें। तो इस प्रकार से ये रोस्टर सिस्टम आगे आगे ये Institutional quota के लिए कौन कौन से नंबर पर स्टूडेंट एलिजिबल होंगे, जैसे नेक्स्ट में सेवनटीन्थ नंबर का स्टूडेंट Institutional quota के लिए एलिजिबल होगा, फिर बाईसवां नंबर का स्टूडेंट Institutional quota के लिए एलिजिबल रहेगा। तो इस प्रकार से ये रोस्टर सिस्टम लागू होगा, जिसमें अभी पूर्णतया 50 परसेंट सीट्स का कोटा AIIMS से mbbs करने वाले स्टूडेंट को मिलेगा। तो ये बहुत ही अच्छी खुशी की बात है। तो मिलेंगे नए वीडियो में इस प्रकार की खुशखबरी के साथ में दोबारा से, तब तक के लिए जय हिंद।